पार्टी में ले जा रहे हैं चाचू, पार्टी में जा रहे हैं। अमन जी पार्टी में जा रहे हैं। हाँ इसको इसको लेते जाइए पार्टी में, बोल रहा है मम्मा मुझे पार्टी में जाना है।
हाँ पार्टी में थोड़ा
तो पाकी बोले।
नहीं मैंने पास
हम बेटो बोले पार्टी में चले गेलो ना तू।
अरे यार मुझे लगा बोल रहे हैं पार्टी में, तो हम इससे बोल रहे हैं जाओ चाचू पार्टी में ले जा रहे हैं।
मम्मा।
बेटा। तो अभी मेरी सासू माँ जा रही थी सोने, तब तक बाबू को आई थोड़ा सा प्यार करने के लिए। <laughs> और उसके बाद मैं चली किचन में, क्योंकि अभी जो रात का टाइम होता है ना, ये सब मुझे किचन क्लीन करना होता है, सारे बर्तन वगैरह सब कुछ धोने होते हैं और सब कुछ मैं धो ले रही हूँ, साफ़ कर ले रही हूँ। इसके पहले मैं खाना पीना बना चुकी हूँ, वो सब चीज़ मैं सूट नहीं कर पाई। कभी-कभी ऐसा होता है यार, इतना काम पड़ जाता है ना कि समझ में नहीं आता है कब कैमरा ऑन करें, कब कैमरा नहीं ऑन करें। और कैमरा ऑन करके सब कुछ छोड़ देना, ऐसे ही चलते रहना वीडियो। मेरे साथ एक प्रॉब्लम भी था आजकल स्पेस फुल का मोबाइल में, तो इस वजह से नहीं कर पाती थी। बट आज सबका सोल्यूशन हो गया है, नया फ़ोन भी ले ली हूँ, बहुत सारी चीज़ें स्पेस भी खाली की हूँ। तो अब कंटिन्यू ऐसे तो <clears throat> मैं ब्लॉगिंग कर लूँगी। तो ये अभी रात का टाइम हो रहा है और जो सारे बर्तन धो लेते हैं हम, धो के अपने अपनी जगह पे पहुंचा देते हैं उनको। <laughs> फिर मेरा ऐसा काम हो जाता है। रात के टाइम में ना मैं सात या साढ़े सात बजे किचन में जाती हूँ, उसके बाद मैं बारह या एक बजे फ्री होती हूँ। मैं ये नहीं बोलूँ कंटिन्यू किचन में ही रहती हूँ, मतलब किचन का आना जाना लगा रहता है, काम लगा रहता है। तो अब रात में एकदम बारह साढ़े बारह बजे के बाद ही मैं फ्री होती हूँ। उसके बाद में मेरी पढ़ाई वगैरह चलती रहती है, जो कि दो ढाई बजे तक पढ़ाई करती हूँ, क्योंकि अभी तो मेरा एग्ज़ाम का डेट भी निकल गया है गाइज़। आठ तारीख से मेरा एग्ज़ाम है, आठ अप्रैल से, मतलब सोचो आप। <laughs> मैं अभी ज़्यादा पढ़ाई भी नहीं कर पा रही हूँ, अभी होली है इसमें बिजी हूँ, अभी साफ़ सफाई सब कुछ बाकी है, अभी रूम का क्लीनअप वगैरह, सॉरी रूम का क्लीनअप <laughs> मतलब रूम क्लीन वगैरह नहीं की हूँ, बहुत सारे कपड़े धोने हैं, ये सारे काम बाकी हैं, धीरे धीरे इन सबको भी निपटाना है। और बस यहाँ पर दोनों बच्चे खेल रहे थे आपस में और मेरा यहाँ पे आना जाना लगा रहता है, क्योंकि अभी जो टाइम है ना पानी का बॉटल रखूँगी। हम लोग सालों भर हस्बैंड वाइफ बॉटल से ही पानी पीते हैं, ग्लास से नहीं पीते हैं। ग्लास का मतलब होता है ना, ग्लास से मेरा पानी पीना ही नहीं हो पाता है और बार बार ग्लास में जाओ, किचन में भर के लाओ, मतलब थोड़ा सा लेज़ी हो जाता है। तो इसीलिए एक ही बार जाती हूँ, बॉटल में ही भर के रख देती हूँ अपने रूम में और कंटिन्यू दिन रात बस बॉटल से ही हम लोग पीते हैं। उसके बाद फिर किचन का लाइट ऑफ़ करती हूँ, किचन को बंद करती हूँ, गेट वगैरह। फिर अथर्व को थोड़ा सा प्यार करूँगी मैं, बिकॉज़ ये मेरा छोटू सा क्यूटू सा बेटू है, <laughs> तो मैं थोड़ा सा इसको प्यार करूँगी। और आज ज़्यादा ही मन किया तो ये ना मेरे साथ चिपक रहा था, अभी मैं बोल रहा था मुझे छिपकली की तरह तुम चिपका ली मम्मी। तो अभी सोएगा नहीं भाई ये, जब तक मैं जगी रहती हूँ तब तक ये जगह रहता है। दो ढाई बजे के बाद ही ये सोता है, पता नहीं कैसे वुडस्टॉक में जाएगा पाँच बजे रेडी होके, मुझे खुद नहीं पता क्योंकि सोलह अप्रैल से इसको भी जाना है। अब देखो यहाँ पर आ, मैं अपना मुंह वगैरह <laughs> मतलब ऐसे ही थोड़ा सा धो लेती हूँ रात में सोने से पहले कि जो भी डस्ट क्रीम पाउडर जो भी सब चीज़ें लगी होंगी सब निकल जाएंगी। तो अभी हमारा रात का सारा काम हो गया और अभी मैं फ्री हूँ।
हेलो।
जाएगा। इस लड़ाई को हम एक एक कदम करके पूरे देश में लड़ेंगे।
हेलो। और अब मैं जा रही हूँ थोड़ा बहुत पढ़ाई कर लेने।
मैं संदीप पाठक जी से चाहूँगा कि वो इस पूरे राष्ट्रीय प्रोटेस्ट के लिए अपनी बात रखें।
और और देखो मैं न्यूज़ में क्या देख रही हूँ कि आम आदमी पार्टी केजरीवाल आज गिरफ़्तार हो गए हैं। <laughs> पता नहीं ये बीजेपी
आज पूरे
देखो मेरी बुचिया।
किसी को नहीं छोड़ेगी।
देश ने देखा कि किस तरीके से भारतीय जनता पार्टी और इस देश के प्रधानमंत्री
देखो मेरी बुचिया अच्छा देखो। मेरी बुचिया है।
चलो ठीक है।
श्री नरेंद्र मोदी जी ने प्रजातंत्र की हत्या की है और ईडी के कंधे पर बंदूक रखकर चलाई है।
तो मैं जा रही हूँ थोड़ा सा पढ़ाई कर लेने। और ऐसे कुछ हमारा चलता है रात में। वैसे मैं बहुत सारी वीडियो बनाई हूँ जो कि आपको देखने के लिए मिलेगा।
मैं।
<laughs> इसका हेलीकॉप्टर चलने लगा यहाँ पे।
देखिए, एक बच्चे की माँ होने के बाद पढ़ाई में कितनी डिस्टरबेंस होती है। देखिए, ये अपना हेलीकॉप्टर उड़ाने में लगा है यहाँ पे। और इधर टीवी में कार्टून चला दिया है। और उसके बाद जो है ये पढ़ाई कर रही हैं। अभी बार बार जो है ये डिस्टर्ब करता है ऐसे ही।
हेलीकॉप्टर ऊपर।
और घड़ी में टाइम भी बहुत ज़्यादा हो रही है।
यहाँ पर मैं कुछ सोच रही थी और सोचते सोचते रात में मैं सो गई और एकदम मिलूँगी आपसे मॉर्निंग में। तो यहाँ पे सुबह सुबह मैं आ गई हूँ मार्केट मतलब सुबह भी नहीं हो रहा था, ग्यारह साढ़े ग्यारह हो रहा था, मैं अपनी जेठानी के साथ मार्केट आ गई और यहाँ पे हम लोग आ गए हैं परिधान शॉप पे और हम लोग को लेना है थान वाला बेड शीट। तो भाभी को लेना था तो उसके, उनके लिए अभी बेडशीट हम लोग देख रहे हैं, फिर एक डिसाइड करेंगे और फिर निकलेंगे यहाँ से बेडशीट लेके। फिर मैं आ, आ गई हूँ अथर्व का शूज़ लेने के लिए, क्योंकि होली में पहनने के लिए मतलब वैसे तो शूज़ स्लीपर बहुत सारे हैं, लेकिन इसके पापा बोले कि जैसा मेरा शूज़ है सेम वैसा ही शूज़ लाओ और होली पे सेम सेम हम लोग शूज़ और ड्रेस वगैरह पहनेंगे। तो इसके लिए मैं यहाँ पर ये वाला शूज़ डिसाइड की, मुझे पर्सनली बहुत अच्छा लगा, थोड़ा सा डिफरेंट है इसके पापा से, लेकिन सब कुछ मिलता जुलता है। तो अथर्व को भी बहुत पसंद आया था, तो ये वाला पहना के मैं देख रही थी कि ये कैसा हो रहा है। तो ये वाला ना थोड़ा सा ढीला हो रहा था, तो फिर मैं इसका छोटा साइज़ मंगाई और तब तक मुझे एक अपने लिए भी पसंद आ गया, तो मैं अपने लिए भी एक ले ही ली। वैसे तो मैं अभी हस्बैंड को नहीं बताई हूँ, because मैं अभी रिसेंटली दो तीन सैंडल ली हूँ, तो फिर बोलेंगे तुम जहाँ जाती हो सैंडल ही खरीदती रहती हो। ये वाला ना भाभी बिट्टू के लिए देख रही थी, तब तक मुझे भी अच्छा लगा, क्योंकि बिट्टू बिट्टू का मेरा साइज़ सेम है, उसका पैर बड़ा है और मेरा पैर छोटा है, तो फिर सेम ही आ जाता है। और दोपहर का टाइम हो रहा था भाई साहब, मुझे ना बहुत तेज़ नींद आ रही थी, <laughs> मैं अंगड़ाई ले रही हूँ दुकान में भी, मुझे सही में बहुत तेज़ नींद आ रही थी, मन एकदम थक गया था, एकदम हालत ख़राब हो गई थी। और सबसे बड़ी चीज़ है ना कि मेरे से पैदल चला नहीं जाता है, और जब सब shopping करना होता है तो आप ऑटो से नहीं जा सकते हो, ऑटो से सिर्फ जहाँ पे जाना है वहीं पे रुक रुक के shopping करना है तो भाई पैदल ही जाना पड़ता है कि रुक रुक कर सामान खरीदते चलो। फिर अथर्व के लिए किंडर जॉय वगैरह ख़रीदी और अथर्व को गोदी टांग के लेके जाना पड़ता है। मेरी हालत बहुत ही ज़्यादा ख़राब हो गई, मैं बहुत ही ज़्यादा थक गई।
पहन रहा है।
सर्दी का हजार रुपये दी।
फिर हम लोग आए हैं सोनार के शॉप पे एंड सोनार के शॉप से भाभी ली है ये वाली आ, क्या बोलते हैं इसको सुई धागा। तो ये देख रही थी जो कि बहुत ही अच्छा लगा इसका डिज़ाइन वगैरह। फिर हम रिंग वगैरह भी देखें सुई धागा देखें टप्स देखें क्योंकि लेना था भाभी को ही। वैसे देखो अब वैसी bonding होनी चाहिए देवरानी जेठानी की मुझे लगता है जैसे हम लोग रहते हैं कभी मतलब मुझे याद ही नहीं है झगड़ा क्या होता है। खैर खैर अभी यूट्यूब पे सोशल मीडिया पे ये सब ट्रेंडिंग में चल रहा है ना इसलिए मैं थोड़ा सा बोली कि आ, मतलब मुझे बहुत ही गंदा लगता है अपने घर की चीज़ों को सोशल मीडिया पे लाना। देखो जो नॉर्मली जो सारी चीज़ें हैं ना ये चीज़ ये जो मैं दिखाती हूँ ब्लॉग में इसमें कोई दिक्कत नहीं है। ये तो सबके घरों में होती है नॉर्मल काम मार्केट जाना प्यार से खुशी से रहना लेकिन जो और चीज़ें हैं ना कम से कम अपनी इज़्ज़त को उछाला ना करें जितने लोग आजकल यूट्यूब पे कर रहे हैं और अपने घर की इज़्ज़त को अपने घर में ही सॉल्व कर लें तो ज़्यादा बेटर रहेगा। मुझे बहुत बुरा लग रहा है इन लोगों की वीडियो देख के जो आजकल सोशल मीडिया पे चल रहा है। खैर हमारा क्या? अब मैं आ गई हूँ पार्लर में। भाई होली आ रहा है तो होली के लिए ना अभी मेरा न्यू ड्रेस तो आया नहीं, मैं तो साड़ी तो कोई आई नहीं, लेकिन मैं सोच रही चलो तब कम से कम बाल कटवा लूँ और थ्रेडिंग बनवा लूँ। वैसे तो मैं क्लीनअप भी करवाने वाली थी, लेकिन आज मेरे पास बिल्कुल भी टाइम नहीं था और मैं भाभी और अथर्व के साथ आई थी तो मैं कुछ नहीं करा सकती थी because मैं कितना देर रुकूँगी। इसमें ही ऑलरेडी मतलब ज़्यादा टाइम हो गया। तो फिर यहाँ पे हम आगे से लेयर करवाएँ और पीछे से भी करवाएँ, बस इतना ही बाल कटवाएँ because मेरे पास ज़्यादा टाइम नहीं था तो उस हिसाब से करने मैं सोची थी पूरा कुछ अलग डिज़ाइन करवाने के लिए, लेकिन बिल्कुल भी टाइम नहीं था। इस वजह से शॉर्ट में जो समझ में आया वो जल्दी करवा ली because मेरे से नीचे से ना बाल एकदम रफ़ हो गए थे, बहुत ही गंदा हो गया था और अजीब सा हो गया था पूँछ पूँछ टाइप का। <laughs> तो वो सब जितने रफ़ हेयर थे ना सब मैं निकलवाई इनसे। सब रफ़ हेयर निकलवा के फिर भी शेप में करवाई अपने बालों को, थोड़ा सा तो अच्छा लगने ही लगा। फिर मैं और भाभी दोनों लोग थ्रेडिंग बनवाएँ और मैं आ गई हूँ, आपको पता है ये फ्लोरा सैलून में, जो कि हमेशा मैं सजेस्ट करती हूँ आपको, इनके पास ही आई हूँ मैं। अगर आप लोगों को भी आना होगा तो आप प्लीज़ यहाँ पे विज़िट कर सकते हो, आपको सर्विस बहुत ही अच्छी मिलेगी। एंड मैं तो हमेशा आती हूँ, आपको पता ही है। फ़िलहाल मैं यहाँ पे कटिंग वगैरह करवा के फिर थोड़ा फ्रूट्स वगैरह लेके फिर मैं जाऊँगी घर, because घर पे भी बहुत सारे काम है, नहीं मेरे सारे कपड़े धुले हैं, ना ही मेरा काम हुआ है, सब कुछ बाकी है, तो उस हिसाब से मुझे करना है। यहाँ पे देखो पीछे से काफ़ी सुंदर लग रहा है, मतलब जो भी मेरे रफ़ हेयर थे सब कुछ निकल गए हैं। और आज शिवानी नहीं थी ना मेरे साथ, तो मुझे वीडियो शूट करने में बहुत ही प्रॉब्लम हो रही थी, क्योंकि वो रहती है ना तो उसको अपने हिसाब से मैं दौड़ाती रहती हूँ इधर से उधर, लेकिन आज कोई मिल गया वहीं पर तो उनको ही मैं कैमरा पकड़ाई थी। फिर यहाँ पे मेरे हेयर थोड़े से सेट हो जा रहे हैं, मेरे पास टाइम तो नहीं था, लेकिन जल्दी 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 ये सारी चीज़ों को मैं कर रही थी। बाकी अभी ये लास्ट है, बस थोड़ा सा और, उसके बाद हम लोग जाएँगे घर। और घर जाने के बाद तो मैं पक्का ही सोऊँगी बिकॉज़ एकदम हालत ख़राब हो गई है। मार्केट भी करना इतना इजी नहीं होता है, बच्चा लेके बहुत ही ज़्यादा टफ हो जाता है। एवरीवन, तो अभी मैं फाइनली घर पर आ गई हूँ। आज मैं अपना हेयर कटिंग करवा ली हूँ। <laughs> तो मैं दिखाऊंगी आपको अच्छे से बाद में। बहुत सारी shopping भी हुई है होली की, तो वैसे मैं आपको नेक्स्ट ब्लॉग में दिखा दूंगी कि मैं क्या क्या खरीद के लाई हूँ। फिलहाल ये वाला ब्लॉग मैं यहीं पे एंड करती हूँ, मिलती हूँ नए ब्लॉग में, तब तक bye bye, take care everyone.